तो है guys welcome back to my YouTube channel. तो आज मैं आप लोगों को वॉइस चेंज करना सिखाऊँगी। तो वॉइस चेंज करना सीखने से पहले सबसे पहले आप लोगों को ये जानना होगा कि एक्चुअली में वॉइस है क्या, या फिर इसमें आप लोग सब्जेक्ट कैसे पहचानेंगे, ऑब्जेक्ट कैसे पहचानेंगे, वर्ब कौन सा है वो कैसे पहचानेंगे। तो एक एक करके हम लोग सब देखेंगे। तो सबसे पहले जानते हैं कि ये वॉइस है क्या। तो वॉइस को हिंदी मतलब होता है वाच्य। आई मीन वॉइस होता क्या है, तो ये वर्ब का वह फॉर्म होता है जो यह दिखलाता है कि जो सब्जेक्ट है या फिर जो करता है काम करने वाला, वह खुद कुछ करता है या फिर उसके साथ कुछ घटित होता है, कुछ घटना, जो कुछ भी हो, कुछ भी हो सकता है वो, तो उसे ही हम लोग वॉइस कहते हैं। वॉइस का टू टाइप्स होता है, active voice and passive voice. अब एक्टिव वॉइस कौन सा है और पैसिव वॉइस कौन सा है, इसको हम लोग कैसे समझेंगे, क्योंकि question active voice to passive voice change करने या फिर पैसिव टू एक्टिव चेंज करने कुछ भी आ सकता है, एनीथिंग्स। तो हम लोगों को इसमें सबसे पहले ये पहचानना होगा कि एक्टिव वॉइस कौन सा है और पैसिव वॉइस कौन सा है। तो उसका देखिए मैंने यहाँ पे लिख के रखा है। सबसे पहले एक्टिव वॉइस को कैसे पहचानेंगे, तो एक्टिव वॉइस आप टेंस होता है ना, टेंस का जितना सारा भी जो रूल होता है, simple present tense, present continuous tense या फिर पास्ट टेंस या फिर फ्यूचर टेंस, जितना सारा भी होता है, आप उन सबको एक्टिव वॉइस मान सकते हैं। उन सब का रूल को सब एक्टिव वॉइस में आ सकता है। और इसमें जो है वो सब्जेक्ट खुद वर्क करता है, काम करता है। और इसका स्टार्टिंग किससे होता है, ये सब्जेक्ट से शुरू होगा। सब्जेक्ट को कैसे पहचानेंगे मैं आपको बता दूंगी नीचे, बट सब्जेक्ट से शुरू होता है। और सब्जेक्ट ऑलवेज सेंटेंस का फर्स्ट वर्ड जो होता है वो हमेशा ही सब्जेक्ट होता है एक्टिव वॉइस में। अच्छा, और पैसिव वॉइस कैसे पहचानेंगे, तो passive voice same active voice के तरह ही होगा, बस उसमें क्या हो जाएगा, बाई लगा होगा। और इसका लेकिन स्टार्टिंग किससे होगा, ऑब्जेक्ट के द्वारा होगा। बस यही डिफरेंस है एक्टिव वॉइस में और पैसिव वॉइस में। आई होप आप लोगों को दोनों में डिफरेंस समझ में आया होगा। अब हम लोग देखेंगे कि सब्जेक्ट कैसे पहचानेंगे टेंस में। तो हर सेंटेंस का स्टार्टिंग वर्ड सब्जेक्ट होता है। इट मीन्स दैट जो काम करता है वह सब्जेक्ट होता है। जैसे कि आप ये सेंटेंस दे, देख सकते हैं, राम इट्स मैंगो, राम आम खाता है। तो यहाँ पे जो आम है वो आम को खाने का काम कौन कर रहा है, अगर ऐसे हम लोग क्वेश्चन पूछे तो कौन कर रहा है, राम कर रहा है ना, तो ये करता हुआ या फिर ये जो काम कर रहा है तो यही आपका सब्जेक्ट हो गया, राम। काम कौन कर रहा है, राम, तो ये आपका क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया। तो ऐसे आप सब्जेक्ट पहचान सकते हैं। फिर देखेंगे हम लोग ऑब्जेक्ट कैसे पहचानेंगे। तो ऑब्जेक्ट पहचानने का सबसे ईजी रूल क्या है कि आप सब्जेक्ट से लेकर वर्ब तक पहले अंडरलाइन करिए नीचे, उसके बाद आप क्वेश्चन करिए किसे और क्या लगाकर, जो आंसर मिलेगा वही आपका हो जाता है ऑब्जेक्ट। जैसे कि मैं आपको यहाँ पे बता देती हूँ, राम इट्स मैंगो, राम आम खाता है, तो राम इट्स यहाँ तक अंडरलाइन किए। अब क्वेश्चन करिए, राम खाता है, राम किसे खाता है। ये क्वेश्चन उतना अच्छा नहीं बन पा रहा है, लेकिन हम लोग बनाइए क्वेश्चन, राम क्या खाता है, दोनों से क्वेश्चन ला के पूछना है। जो परफेक्ट क्वेश्चन बनेगा उसका आंसर आप दीजिएगा। तो राम किसे खाता है, तो ये कोई क्वेश्चन नहीं बना। राम क्या खाता है, ये परफेक्ट क्वेश्चन है, तो उसका आंसर क्या हुआ, राम क्या खाता है, राम आम खाता है। तो यहाँ पे आम आपका क्या हो गया, ऑब्जेक्ट हो गया। तो आप लोग को समझ में आ गया होगा कि सब्जेक्ट कैसे पहचानते हैं और ऑब्जेक्ट कैसे पहचानते हैं। अब हम लोग देखेंगे इसे चेंज करने का, कैसे हम लोग चेंज कर सकते हैं एक्टिव टू पैसिव वॉइस या फिर पैसिव टू एक्टिव वॉइस। तो सबसे पहले हम लोगों को ये पहचानना होगा कि जो हम लोगों को आ, मिलेगा सेंटेंस वो एक्टिव है या फिर पैसिव है। सबसे पहले तो हमें ये देखना होगा, और मैंने ये आपको ऊपर में समझा दिया कि आप कैसे पहचानेंगे एक्टिव है या फिर पैसिव है। पैसिव में हमेशा बी वाई बाई लगा होगा और एक्टिव में बाई नहीं होगा। इस ये भी एक तरीका है पहचानने का। दूसरा क्या, टेंस। टेंस से पहचानेंगे। अगर आपको टेंस नहीं आता है तो आप मेरी प्लीज़ जा करके पिछला वीडियो देख लीजिए, उसमें मैंने टेंस का पूरा होल डिस्क्रिप्शन दिया है, किस टेंस का कौन पहचानेंगे, कैसे चेंज करेंगे, रूल क्या है, तो वो टेंस का भी ध्यान रखना होगा। नेक्स्ट सब्जेक्ट, सब्जेक्ट को भी हम लोग पहचान लिए। सब्जेक्ट कैसे पहचानेंगे वो भी मैंने अभी तुरंत आपको यहाँ पे डिस्कस किया। देन वर्ब कैसे पहचानेंगे, इसको भी मैंने पिछले जो मेरा वीडियो है टेंस का उसमें मैंने बताया है। मैं आप लोगों को लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप जाकर के अगर आपने नहीं देखा है तो आप जाकर देख लीजिएगा। और फिफ्थ नंबर पर है आपका ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट कैसे पहचानेंगे वो भी मैंने आपको बता दिया। ये सब आपका बेसिक नॉलेज है कि कैसे आप पहचानेंगे कि ये कौन सा टेंस है, कौन क्या है, तभी आप अच्छे परफेक्टली तरह से आप उसे चेंज कर पाएंगे, चाहे वो एक्टिव वॉइस में चेंज करना हो चाहे वो पैसिव वॉइस में चेंज करना हो। अच्छा, तो अब हम लोग देखेंगे कि कैसे चेंज करेंगे। तो सबसे पहले जो जितना सारा भी टेंस होता है, तो मैं आपको बता दूं कि जितना जो टेंस होता है, प्रेजेंट टेंस या फिर पास्ट टेंस या फिर फ्यूचर टेंस का, उसका जो चार चार पार्ट होता है उन सबका वॉइस चेंज हम लोग नहीं कर सकते हैं। किसका किसका कर सकते हैं, यहाँ पे मैंने लिख दिया है कि फोर फोर टू फोर ये चेंज नहीं होता है। ओके, जैसे कि फोर फोर इसका one two three four present perfect continuous tense, इसका वॉइस चेंज आप नहीं कर सकते हैं। फिर क्या है, फिर फोर यानी कि पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस, इसका भी आप वॉइस चेंज नहीं कर सकते हैं। देन फ्यूचर टेंस का टू, फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस, इसका भी वॉइस चेंज नहीं होगा। देन फिर four, future perfect continuous tense, इसका भी आप वॉइस चेंज नहीं कर सकते हैं। तो जैसा कि इस टेंस को, इस टेंस को एंड इस टेंस को और इस टेंस, ये चारों को छोड़ करके बाकी सबका आप वॉइस चेंज कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस से। तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस को पहचानने का क्या रूल है, सब्जेक्ट प्लस वर्ब का फर्स्ट, उसके साथ एस या ई एस लगा रहेगा प्लस ऑब्जेक्ट रहेगा। अब चेंज करने का क्या रूल है, सबसे पहले ऑब्जेक्ट लिखेंगे, फिर इस एम आर, इन तीनों में से कोई एक लगेगा। और ये मैंने अपने पिछले वीडियो में बहुत अच्छे से समझाया है कि किसके साथ इज़ लगेगा, किसके साथ एम लगेगा, किसके साथ आर लगेगा। उसके बाद हम लोग वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज़ करेंगे, फिर बाई लगाएंगे, फिर सब्जेक्ट लगाएंगे। For example, he helps me, उसने मेरी मदद की है तो ही हेल्प्स मी, इसमें सब्जेक्ट कौन हो गया? ही, क्योंकि यही कार्य कर रहा है मदद करने का, तो ये आपका सब्जेक्ट हो गया। इसमें वर्ब कौन हो गया? हेल्प, मदद करना, तो ये आपका वर्ब हो गया, क्योंकि जिस वर्ड के लास्ट में ना आता है वो आपका वर्ब होता है, ये मैंने बताया था बहुत पहले। अच्छा, देन आपका ऑब्जेक्ट कैसे पहचानेंगे? तो जैसे मैंने आपको बताया कि वर्ब तक अंडरलाइन करेंगे, देन क्वेश्चन करेंगे किसे और क्या लगाकर। ही हेल्प्स, उसने मदद किया, किसे मदद किया? तो मुझे, तो मुझे आपका ऑब्जेक्ट हो गया। तो सबसे पहले ऑब्जेक्ट लिखना है पैसिव वॉइस से बनाने के लिए, क्योंकि ये एक्टिव वॉइस है, एस और यस लगा है, ये एक्टिव वॉइस का है, तो एक्टिव वॉइस है। इसे पैसिव में बनाने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले ऑब्जेक्ट लिखेंगे। तो ऑब्जेक्ट आपका कौन हो गया? मी। तो मी को हम लोग आई में चेंज कर देंगे, क्योंकि वॉइस बनाते समय पर्सन चेंज होता है। ओके, जैसे कि मैंने यहाँ पे लिख दिया है, अगर ही रहेगा तो उसका हीज हो जाएगा या फिर हिम होगा, शी रहेगा तो हर रहेगा, यू रहेगा तो यू का कुछ नहीं चेंज होगा, यू का यू ही रहेगा, दे रहेगा तो हम लोग देम कर देंगे, तो ये सब चेंज होता है। तो यहाँ पे मी है तो मी का मैंने आई कर दिया, मी का आई होता है, आई, आई के साथ ऑलवेज एम लगता है। उसके बाद क्या बोला है, वर्ब का थर्ड फॉर्म, वर्ब यहाँ पे हेल्प है तो हेल्प का थर्ड फॉर्म हेल्प्ड, उसके बाद बाई, उसके बाद सब्जेक्ट, सब्जेक्ट कौन है, ही सब्जेक्ट है, तो ही सब्जेक्ट उसको चेंज करके या तो हिज लगेगा या तो हिम लगेगा, तब कोई भी लगा सकते हैं, नो प्रॉब्लम। तो मैंने यहाँ पे हिम लगा दिया है, तो इसका क्या बन गया, I am helped by him, तो ये आपका पैसिव वॉइस बन गया। सेम ऐसे ये भी है, सी टीचेस यू, तो you are taught by her, ये आपका पैसिव वॉइस हो गया। और मैं एक आपको चीज़ बता दूं, अगर एक्टिव वॉइस स्टार्ट होता है समवन से, नो वन से, समबडी से, तो अगर आप जो पैसिव वॉइस का चेंज करते हैं तो बाई जैसे आप लिख करके लिखते हैं ना, जो सब्जेक्ट होता है वो, तो यहाँ पे अगर, अगर ये स्टार्टिंग आपका सब्जेक्ट, ये सब्जेक्ट रहेगा तो बाई के बाद कुछ नहीं लिखना है, बाई लिखना ही नहीं है, लास्ट वर्ब देकर।